दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं बहुत ही स्पेशल चाय, जो एड़ी से लेकर चोटी तक अगर आपको कहीं पर भी दर्द है तो आप इस चाय को पी लीजिए। आप देखेंगे कि ये चाय पीने से दर्द कुछ ही दिनों में ठीक होती चली जाएगी। शरीर के दर्द के अलावा आपके बॉडी को बहुत से फायदे भी देगा। तो चलिए जानते हैं इस चाय को तैयार कैसे करना है और इसके क्या-क्या फायदे हमें मिलेंगे। हम यहाँ पर दो कप चाय बनाएंगे। तो यहाँ पर एक बर्तन चढ़ा दिया मैंने, इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा गिलास पानी। आप देख सकते हैं पानी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दो छोटे आकार के तेज पत्ते, यानी कि बेले। अगर आपके पास छोटे पत्ते हैं तो दो पत्ते डालिएगा और बड़े पत्ते हैं तो एक पत्ता ही इसमें डालिएगा। हम यहाँ पर दो कप चाय बना रहे हैं तो इसलिए तेज पत्ता भी आपको इतना ही इसमें यूज करना है। दोस्तों, तेज पत्ता की तासीर की बात की जाए तो ना ये गर्म रहता है और ना ही ठंडा होता है। इसकी तासीर नॉर्मल होती है और ये बहुत अच्छी होती है हमारे शरीर के लिए। तेज पत्ता के अंदर का जो तेल होता है जब हमारे शरीर में जाता है, नसों में जाता है, तो बॉडी में होने वाले दर्द को ये खींच लेता है। ये जो चाय हम बना रहे हैं इस गर्मी के मौसम में भी आप आसानी से ले सकते हैं, बेफिक्र होकर लीजिएगा। इसके अलावा तेज पत्ते में copper, potassium, magnesium, calcium, selenium और आयरन काफी मात्रा में मौजूद होता है। ये कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होता है जो कैंसर, ब्लड क्लॉटिंग और दिल की कई गंभीर बीमारियों से भी बचाते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच सौंफ। दोस्तों, सौंफ पेट और पूरे शरीर के लिए फायदेमंद होता है। यह शरीर को डिटॉक्स करने में हेल्प करता है। नसों में जो जमा गंदगी है उस गंदगी को साफ करता है। यह पाचन शक्ति को बढ़ाने का काम करता है, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है। इसके अलावा अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच चाय पत्ती। अगर आप चाय पीने के शौकीन हैं तो इसमें चाय पत्ती ऐड कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप चाय पत्ती यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं। और चाय पत्ती की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या फिर ज्यादा रख सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं चाय किस तरह से उबल रही है। ये चाय बहुत ही इफेक्टिव है। यह शरीर में दर्द, ऐंठन, जकड़न को पूरी तरह से दूर कर देगी। बॉडी की कई सारी छोटी मोटी बीमारियां जैसे गले में दर्द, कफ, खांसी से भी राहत दिलाएगी। अब इसमें हमें आखिरी चीज जो ऐड करनी है वह है अदरक। यहाँ पर लगभग एक से डेढ़ इंच अदरक लीजिएगा और इसे कद्दूकस करते हुए इसमें ऐड कर दीजिए। अदरक दोस्तों शरीर से दर्द को खींचने का काम करेगा, दर्द नाशक होता है अदरक। इसके अलावा अदरक खाने से पाचन क्रिया दुरुस्त होती है, डाइजेशन अच्छा होता है, पेट से संबंधित रोग इससे ठीक हो जाते हैं। और अदरक दोस्तों हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है, जिससे खाया हुआ खाना आपका अच्छे से डाइजेस्ट होगा और खाया हुआ जो खाना है एनर्जी में बदलेगा, ना कि फैट में। इससे आपका मोटापा भी कम होता चला जाएगा। अदरक के बाद हम इसमें मिठास के लिए थोड़ी सी मिश्री ऐड कर देंगे। अगर आप डायबिटिक हैं तो यहाँ पर मिश्री नहीं लेना है, बगैर मिश्री का आप बनाकर पीजिएगा। चलिए इसे लगभग हम दो मिनट और उबाल लेंगे।
देखिए, चाय का कलर भी अच्छा हो गया है। हम इसे छान लेंगे और इसका सेवन आपको करना है शाम के वक्त। जी हाँ, शाम के वक्त जब भी आपको चाय की तलब लगती है ना, बहुत से लोग हैं शाम को चार से पाँच बजे के आसपास चाय पीते हैं, तो दूध वाली चाय की जगह आपको ये चाय बनाकर पीनी है। आप चाहें तो दिन में दो बार भी इस चाय को ले सकते हैं और इस गर्मी का मौसम में इसे लिया जा सकता है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म नहीं है, आप बेफिक्र होकर लीजिएगा। शाम की जगह आप सुबह भी इस चाय को ले सकते हैं, यानी एक खुराक आप सुबह ले लीजिए और दूसरा कप जो चाय की है वो आप शाम को लीजिएगा। इसके अलावा आपको ऐसी चीजें खानी हैं जो शरीर में कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम की कमी को पूरा करे, आयरन, फॉलिक एसिड की कमी को पूरा करे। तो मैं आपको कुछ चीजें बता रहा हूं जिसे आप जरूर डाइट में शामिल कीजिएगा। उसमें सबसे पहली चीज है बादाम और अखरोट। आप बादाम या फिर अखरोट दोनों में से किसी एक चीज को जरूर डाइट में शामिल कीजिए। आप रात को छह से सात बादाम या फिर दो अखरोट भिगो दीजिएगा और सुबह सुबह खाली पेट इसे चबा चबा कर खाइएगा। ऐसा आप लगातार कम से कम पंद्रह दिनों तक जरूर लीजिएगा और साथ में जो बताया गया चाय है उसे भी पीजिएगा। पंद्रह दिनों के अंदर देखेंगे आपका जो पुराने से पुराना दर्द है ना, वो भी कम होता हुआ दिखेगा। हाथ पैर, बदन दर्द, जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द या फिर सिर में भी दर्द क्यों ना हो, इसे लेने से आपको फायदा मिलेगा। अभी दोस्तों गर्मी का मौसम भी शुरू हो चुका है, तो आप पानी वाली चीजें भरपूर सेवन कीजिए, जैसे कि आप वाटरमेलन खा सकते हैं, मस्क मेलन खाइए, है ना। इन दोनों ही चीजों में न्यूट्रिशन भरपूर मात्रा में होते हैं और आयुर्वेद में भी कहा गया है कि मौसमी फल हर किसी को खाना चाहिए। मौसमी फल इसलिए खाना चाहिए कि उस मौसम में होने वाली बीमारियों से आप बच सको। इसके अलावा देखिए, ये है दोस्तों सब्जा बीज, है ना। आप सब्जा का इस्तेमाल दिन में एक बार जरूर कीजिए। एक चम्मच सब्जा बीज या फिर आपके पास चिया सीड्स होगा ना, तो चिया सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जा बीज और चिया सीड्स दोनों में ही ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में होते हैं, दोनों ही प्रोटीन के अच्छे सोर्स होते हैं। तो आप इन्हें लेंगे ना तो शरीर में ओमेगा थ्री फैटी एसिड की कमी पूरी हो जाएगी। और खास करके वेजिटेरियन लोगों को तो जरूर लेना चाहिए, क्योंकि वेजिटेरियन लोगों के शरीर में ओमेगा थ्री की कमी देखी गई है। तो अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप सब्जा या फिर चिया सीड्स इस गर्मी के मौसम में जरूर लीजिएगा। आप एक चम्मच इन बीजों को एक गिलास पानी में भिगोकर तीन से चार घंटे के लिए रख दीजिए और इसमें आधा नींबू का रस और अगर आप मीठा बनाना चाहते हैं तो मिश्री या फिर शहद ऐड कर सकते हैं। नमकीन बनाने के लिए आप सेंधा नमक या फिर काला नमक ऐड कीजिएगा और स्वाद को बढ़ाने के लिए इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। इसे घोलकर आप पी लीजिए। ये ड्रिंक दोस्तों नसों में दर्द, नसों में जमे गंदगी को हटाने का काम करता है। ये खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने में बहुत ही इफेक्टिव होती है। इसके अलावा इसमें बोरान नामक तत्व पाया जाता है जो हड्डियों और मांसपेशियों के लिए बहुत ही जरूरी होता है। साथ ही में चिया सीड्स में मैग्नीज, मैग्नीशियम, फास्फोरस भी अच्छे होते हैं जो हमारे ओवरऑल हेल्थ के लिए फायदेमंद होता है। तो इसे आप जरूर इस गर्मी के मौसम में लीजिएगा। इससे शरीर में जो बढ़ा हुआ मोटापा है वो मोटापा भी आपका कम हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।